सो हे गाइस, आज हमारे पास में है एक ऐसा फ़ोन जो आजकल के आईफोन 12 प्रो मैक्स के टेक्नोलॉजी को भी मात दे देगा। गाइस, इसका जो साइज़ है, सबसे पहले आप इसे देख लो कि मेरे हाथ में जो है कितना बड़ा सा यहाँ पे ये जो फ़ोन है ये है, और ये आप देख सकते हो इसका सबसे पहले जो साइज़ है, इसका जो मोटापा है उसको आप देख सकते हो कितना ज़्यादा मोटा और कम से कम जो है आधा किलो का तो ये फ़ोन होगा ही। और यहाँ पे इसमें जो है बड़ा सा टॉर्च, बड़े बड़े जो की है वो भी देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको 5000 mAh का जो बैटरी है वो भी देखने को मिल जाता है। उसके साथ साथ कितना बड़ा बड़ा दो स्पीकर भी दिए हुए हैं। गाइस, ये जो फ़ोन है ये मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, इसका जो जवाब है वो आपको आगे मिलेगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इस फ़ोन में ऐसा है क्या जो कि आजकल के आईफोन 12 प्रो मैक्स की टेक्नोलॉजी को मात दे देगा। तो, तो चलिए डेस्क पे लेके चलता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ कि इसमें ऐसा क्या चीज़ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस, सबसे पहले ये जो फ़ोन है इसका बैक पैनल को हमने खोल लिया है। उसके बाद में मैं आपको दिखाता हूँ इंटरेस्टिंग चीज़ जो कि है ये बैटरी। यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बड़ा बैटरी यहाँ पे दिया गया है और 5000 mAh का बैटरी को यहाँ पे दिया गया है और किसी एक नॉर्मल बैटरी से तीन गुना बड़ा है ये जो बैटरी है। और अभी मैं आपको ये जो बैटरी है इसको खोल के दिखाता हूँ। सबसे पहले ऊपर वाला जो लेमिनेशन सीट है हम सबसे पहले उसको ही निकाल लेते हैं, ये जो पॉलीथीन है इसको, और उसके बाद में मैं आपको दिखाऊँगा। यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से जो बैटरी है उसको पैक करके दिया गया है। यहाँ पे ऊपर में जो स्टील प्लेट है वो भी यहाँ पे चिपकाया गया है और इसे हम खोल के देखते हैं और इंटरेस्टिंग जो चीज़ है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो स्टील प्लेट है जैसे ही खुल जाता है उसके अंदर में निकलता है खजाना। और यहाँ पे आप देख सकते हो दस रुपये वाला जो बैटरी है उसको कैसे यहाँ पे 5000 mAh बैटरी बना दिया है चाइनीज़ लोगों ने, और यहाँ पे आप इजीली देख ही सकते हो। और ये जो बैटरी है वो सर्किट के साथ में भी कनेक्ट है और आराम से ये फ़ोन में ये वर्क भी करता था, ऐसा नहीं कि ये काम नहीं करता था, बिल्कुल आराम से काम करता था। बट कुछ अदर प्रॉब्लम की वजह से कस्टमर ने ये फ़ोन मेरे को दिया है और मैं आपको दिखा रहा हूँ ये जो बैटरी है इसको। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस तरीके से बैटरी को जो है असेंबल किया गया है और यहाँ पे जो सर्किट बोर्ड है वो भी यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो सर्किट जो है किस तरीके से डिज़ाइन करके दिया गया है। हालांकि ये जो सर्किट है मैं इसे अलग दो बैटरी में कनेक्ट किया हूँ ताकि हम एक्सपेरिमेंट कर सकें कि ये जो फ़ोन है ये अलग बैटरी में ऑन होता है या फिर नहीं होता है। हालांकि ये जो अलग बैटरी मैंने कनेक्ट किया इसमें चार्ज है या फिर नहीं है वो मेरे को पक्का पता नहीं है, फिर भी हम यहाँ पे एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं। यहाँ पे मैं पूरे क्लियर तरीके से यहाँ पे जो बैटरी कनेक्शन है उसको यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ और फिर मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ और हम देखेंगे कि ये जो बैटरी में जो फ़ोन है वो कनेक्ट होता है या फिर नहीं, यानी ऑन होता है या फिर नहीं। तो यहाँ पे हमने कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद मैं मैं यहाँ पे एक उंगली जो है रख के पावर ऑन करता हूँ और देखते हैं ऑन होता है या फिर नहीं। तो पावर ऑन करने के बाद में भी कोई भी रेस्पॉन्स नहीं है इस फ़ोन के साथ में। बाकी बातें जो भी हो, यहाँ पे जो चाइनीज़ ब्रांड है वो किस तरीके से दस रुपये वाला बैटरी को यहाँ पे 5000 mAh बैटरी में कन्वर्ट करके फ़ोन में लगा के बेच रहे हैं वो जानने वाली बात है।
तो यहाँ पे ये जो बैटरी है ये काम ना कर रहा है, इसलिए जो फ़ोन है वो ऑन नहीं हो रहा है। पर यहाँ पे जो बैटरी डिज़ाइन है उसको आप यहाँ पे देख लो कि किस तरीके से चाइनीज़ ब्रांड जो है बैटरी को बनाते हैं। तो गाइस अभी तक आपने देखा कि इस तरीके के फ़ोन में जो है कितना ज़्यादा हाई लेवल का जो टेक्नोलॉजी है वो यूज़ किया जाता है। तो मुझे ये जो टेक्नोलॉजी है ये थोड़ा इंटरेस्टिंग लगा, तो इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को बता दूं, आपको भी नहीं पता होगा इस तरीके के सिस्टम के बारे में। तो इसी तरीके का जो भी फ़ोन आ रहे हैं चाइनीज़ ब्रांड की तरफ से, सारी चीज़ों से आप जो है दूर रहिएगा, क्योंकि ये जो है सेफ्टी के मामले में कितना ज़्यादा ऊपर है वो तो आपको पता चल ही चुका होगा ये जो टेक्नोलॉजी है इसको देखने के बाद में। तो इस तरीके का कोई भी फ़ोन को आप ख़रीदना सोचना भी मत, खरीदना सोचना भी मत, और कोई भी इसे यूज़ कर रहा है तो उसे छोड़ने के लिए बोल दो। गांव वगैरह में इस तरीके का फ़ोन को जो है ज़्यादातर लोग जो है ख़रीदते हैं और उसे यूज़ करते हैं। तो, तो I hope ये जो वीडियो है आप लोगों को अच्छा लगा होगा, कुछ नया देखने को मिला होगा। फिर भी कोई भी सवाल फिर सुझाव है तो नीचे कमेंट में या फिर इंस्टाग्राम में मुझे पर्सनली पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही guys, thank for watching, thank you.